हे गाइस, कैसे हैं आप? तो चलिए आज बनाते हैं Aapki kitchen में sabudane ki khichdi। ये खिचड़ी कहने नाम है सिर्फ खिचड़ी गाइस, लेकिन वो लगती नहीं खिचड़ी, ये बहुत ही अच्छा सा स्नैक बनता है, तो स्पाइसी सा वाला। तो मैंने जान लिया एक कटोरी साबूदाना, जिसको मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश करके स्टार्च निकाल के दो से चार घंटे के लिए भिगो दूंगी। अब मैं लूँगी एक पैन, उसके अंदर डालूँगी मैं पीनट ऑयल डाल रही हूँ मैं, आप देसी घी भी डाल सकते हैं। तो मैंने जहाँ लिए हैं कच्चे आलू, जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है, एक से दो। तो मैंने इनको फ्राई कर लूँगी। जब मेरे ये हाफ फ्राई हो जाएंगे ना गाइस, पक जाएंगे जैसे आधे, तो मैं इसके अंदर डाल दूँगी कच्ची वाली मूंगफली एक कटोरी पीनट डाल दूँगी। इसको भी मैं दो से पाँच मिनट लगातार ऐसे ही पकाऊंगी। आप एक बार गाइस इस तरीके को फॉलो करके खिचड़ी बनाइए, आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे जब भी बनाएंगे। व्रत बोलेंगे रोज़ ही व्रत रखूँ मैं तो। <laughs> तो गाइस मेरी देखिए बातें करते करते पक गया। अब मैं डाल दूँगी जीरा, काली मिर्चें डाल दूँगी और साथ में तड़के वाली लाल मिर्ची डाल दूँगी। ये बहुत ही स्पाइसी सा एक मज़ेदार बन जाएगा। अगर आपने इसको मिस करना तड़के वाली मिर्च को तो कर सकते हैं। जहाँ मैं डाल दूँगी कड़ी पत्ता और साथ में डाल दूँगी अदरक बारीक कटा हुआ और हरी मिर्चें दो से तीन, सिर्फ सेंटर में से काटूंगी, ज़्यादा नहीं काटेंगे जिससे स्पाइसी ना हो। और जहाँ डाल दूँगी मैं टमाटर एक से दो, और टमाटर बड़े बड़े पीसेस में कटिंग करिएगा गाइस, सिर्फ दो से तीन मिनट ही टमाटर डाल के पकाना, हमने टमाटर को गलाना नहीं है जानी। इसके अंदर डाल दूँगी धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और इसी के साथ डाल दूँगी सेदा नमक। जो आप नमक खाते हैं ना गाइस व्रत में, वो वाला डाल दीजिएगा। अगर आप नॉर्मली घर में रेगुलर खाने के लिए बना रहे हैं तो आप कोई भी नमक डाल सकते हैं। अगर ऐसे ही दिल करता है कि चलो हम भी खाते हैं खिचड़ी, ये नाम खिचड़ी है गाइस, है खिचड़ी नहीं, ये बहुत ही यम्मी सा स्नैक बनेगा आपका। जब मैं दो से तीन मिनट इसको पका लूँगी तो मैं इसके अंदर डाल दूँगी आमचूर पाउडर। इससे बहुत ही मज़ेदार स्पाइसी सा खट्टा सा टेस्ट आएगा। जैसे हमने व्रत रखा होता है, लगता कुछ स्पाइसी सा खाएं ना गाइस। जब आपने एक बार ये खा लोगे ना, देखिए ना घी ज़्यादा लगता है ना कुछ, हल्का फुल्का स्नैक बन जाता है ये हमारा। अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी अपना साबूदाना। देखिए बहुत ही अच्छी तरह से गल जाता है दो से तीन घंटे में। साबूदाने में ज़्यादा पानी मत डालिएगा गाइस, जब भिगोगे ना पूरा पूरा ही पानी डालना, नहीं तो फिर एक्स्ट्रा ज़्यादा हो जाता है। अब मैं दो से तीन मिनट इसको ढक के पकाऊंगी। लीजिए गाइस, अब मेरा बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा स्नैक। आप एक बार खाइए, बार बार बनाएंगे, बार बार खाएंगे। <laughs> Aapki kitchen को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। आप मेरे की वीडियोस देख रहे हैं लेकिन मेरे को सब्सक्राइब कर नहीं कर रहे हैं, please subscribe my channel. Thank you.